केंद्र सरकार ने मंगलवार की रात लेफ्टिनेंट जनरल Upendra Dwivedi को देश का अगला सेना प्रमुख बनाने का ऐलान किया है। वो सेना प्रमुख जनरल मनोज पांडे का स्थान लेंगे। लेफ्टिनेंट जनरल द्विवेदी को चीन और पाकिस्तान से सटी सीमाओं पर काम करने का व्यापक अनुभव है। वह वर्तमान में उप सेना प्रमुख के रूप में कार्यरत हैं। आपको बता दें कि जनरल पांडे 30 जून को रिटायर हो रहे हैं। सरकार ने पिछले महीने जनरल पांडे के रिटायरमेंट से कुछ दिन पहले ही उनका कार्यकाल एक महीने के लिए बढ़ा दिया था। इसके पहले जनरल पांडे को 31 मई को रिटायर होने वाले थे वो। लेकिन अब आइए जानते हैं और आपको बताते हैं कि कौन है lieutenant general Dwivedi. Lieutenant general Upendra Dwivedi को सैन्य गतिविधियों में करीब 40 साल का अनुभव है। उन्हें 15 दिसंबर उन्नीस सौ चौरासी को भारतीय सेना की इन्फेंट्री Jammu और कश्मीर राइफल में कमीशन मिला था। अपनी लंबी और विशिष्ट सेवा के दौरान उन्होंने कई कमांड स्टाफ और इंस्ट्रक्शनल में काम किया है। लेफ्टिनेंट Upendra Dwivedi की कमांड नियुक्तियों में रेजिमेंट 18 Jammu कश्मीर राइफल्स और brigade 26 sector Assam rifles, IEG Assam rifles पूर्व और नौ कौर की कमान भी शामिल है। आइए अब बात करते हैं कि लेफ्टिनेंट जनरल Upendra Dwivedi कहां से है। मध्य प्रदेश के Rewa के रहने वाले लेफ्टिनेंट जनरल Upendra Dwivedi का जन्म 1 जुलाई 1964 को हुआ था। वहीं उनकी शुरुआती पढ़ाई सैनिक स्कूल Rewa में हुई। Upendra Dwivedi national defence academy के भी छात्र रहे हैं। वहीं लेफ्टिनेंट जनरल Upendra Dwivedi साल उन्नीस सौ चौरासी में सेना के Jammu कश्मीर राइफल्स के 18वीं बटालियन में भर्ती हुए थे। लेफ्टिनेंट जनरल उपेंद्र अपने 40 साल के करियर में कई महत्वपूर्ण जिम्मेदारी संभाल चुके हैं। थल सेना में सहसेना प्रमुख बनने से पहले लेफ्टिनेंट जनरल द्विवेदी सेना की उत्तरी कमान के भी प्रमुख रह चुके हैं। आतंकवाद के खिलाफ अभियानों में भी प्रमुख भूमिका रही है उनकी। दरअसल बता दें कि लेफ्टिनेंट जनरल Upendra Dwivedi सेना के उप प्रमुख के रूप में नियुक्त होने से पहले साल 2022-24 तक वो इन्फेंट्री और general officer commanding in chief यानी कि मुख्यालय उत्तरी कमान सहित कई महत्वपूर्ण पदों पर रहे। उनके पास देश भर में चुनौतीपूर्ण माहौल में काम करने का भी अनुभव हासिल है। कश्मीर घाटी के साथ साथ राजस्थान में भी यूनिट की कमान संभाली है। इस दौरान Jammu कश्मीर में आतंकवाद के खिलाफ अभियानों में भी उनकी प्रमुख भूमिका रही है। इसके अलावा Upendra Dwivedi ने उत्तरी और पश्चिमी सीमाओं पर रणनीतिक मार्गदर्शन भी किया है। चीन सीमा विवाद को लेकर हुई बातचीत में भी Upendra Dwivedi रहे हैं शामिल। बता दें कि साल 2022-24 के कार्यकाल के दौरान उन्होंने पूर्वी लद्दाख को लेकर चीन के साथ चल रही बातचीत में एक अहम भूमिका निभाई थी। लेफ्टिनेंट जनरल द्विवेदी का सेना के आधुनिकीकरण में काफी योगदान भी रहा है। वो आत्मनिर्भर भारत के तौर पर सेना में स्वदेशी हथियारों के शामिल कराने में अगुवाई भी उन्होंने की है। आइए अब आपको Rewa ले चलते हैं और नए आर्मी चीफ Upendra Dwivedi के भाई से मुलाकात करवाते हैं।
निश्चित रूप से ये हमारे परिवार के लिए और Rewa के लिए बहुत गौरव के क्षण है।
हम लोग बेसिकली Rewa ग्राम मुड़िला गढ़ के पास वहाँ के रहने वाले हैं। मेरे छोटे भाई की प्रारंभिक शिक्षा दीक्षा पाँचवीं तक अंबिकापुर में हुई, फिर सैनिक स्कूल Rewa में पढ़ा। मैं सबसे बड़ा भाई हूँ। मैं यहाँ अधिष्ठाता के पद पर था और 2019 में रिटायर हुआ। मेरा छोटा भाई चीफ इंजीनियर भोपाल में था। ये सबसे छोटा भाई है, मुझसे 10 वर्ष छोटा था। मेरे पिताजी की इच्छा थी कि ये मिलिट्री ऑफिसर बने। उन्होंने इसको सैनिक स्कूल में एडमिशन दिलाया और मेरे संरक्षण में ही ये Rewa Sainik School में पढ़ा। बाद में इसने एनडीए की अपने आप परीक्षा दी और उसमें अच्छे अंक प्राप्त करके उन्नीस सौ चौरासी में सेना में प्रवेश किया। तब से लगातार वो उन्नत करता रहा। आप सब लोगों की शुभकामनाएं से आज वो सेना के सर्वोच्च पद पर पहुंचा है। और कल शाम को हम लोग रात को टीवी देख रहे थे तो उसमें स्क्रीन में नीचे लिख कर आया, तब हमें पता चला। तब तक और लोगों ने भी देख लिया था और फिर मुझे फ़ोन पर सबने खबर की। निश्चित ही हमारे Rewa विंध्य प्रदेश के लिए ये एक बहुत गौरव की बात है, जबकि सेना के सर्वोच्च पद पर हमारे Rewa का और हमारे परिवार का सदस्य है। मेरा छोटा भाई Upendra Dwivedi एक सेना का अनुशासित सिपाही है। वह नॉर्थ ईस्ट हो चाहे नॉर्थ इंडिया हो, वो लगभग हर जगह पोस्टेड रहा। संयोग से उसकी पोस्टिंग बॉर्डर में सबसे ज़्यादा रही। लद्दाख, लेह, जहां आज लोग पहुंचना बड़ा मुश्किल समझते हैं, Jammu और कश्मीर, और चाहे वह अरुणाचल प्रदेश हो, मेघालय हो, लगभग वह हर जगह वहाँ के सर्वोच्च पदों में रह चुका है। इसके अलावा उसने विदेशों में भी आई पीस कीपिंग फोर्सेस में भी काम किया है। उसे सर्वोच्च नेतृत्व का काफ़ी अनुभव है और मुझे विश्वास है कि सेना में वो नए आयाम स्थापित करेगा। वो सिर्फ पिताजी ही हमारे थे जो कि इसके मूल आ, उनकी सोच थी कि मेरा एक बच्चा डॉक्टर बने, एक इंजीनियर बने और एक मिलिट्री ऑफिसर बने। तो जैसे भी हो, ये पिताजी की इच्छा थी जिसके कारण ऐसा संभव हो पाया। निश्चित रूप से मेरे माता पिताजी ये उसकी सफलता के लिए सबसे ज़्यादा जिम्मेदार हैं।
इसी के साथ ही आपको बता दें कि पीवीएसएम, एवीएसएम समेत कई सम्मान इन्हें मिल चुके हैं। लेफ्टिनेंट जनरल Upendra Dwivedi को परम विशिष्ट सेवा पदक, अति विशिष्ट सेवा पदक और तीन जीओसी इन सी प्रशस्त पत्र से सम्मानित भी किया गया है। भारत के नए आर्मी चीफ Upendra Dwivedi के बारे में ये जानकारी आपको कैसी लगी, हमें कमेंट सेक्शन में बताना ना भूलें और ऐसी ही तमाम जानकारियों के लिए बने रहे अमर उजाला के साथ।
अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। अगर आप Facebook पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें।